नमस्कार दूस्तु स्वागत है आप सभी का आप देख रहे हैं GDS का सबसे बड़ा चैनल और आज आपको एक पत्र दिखाना जा रहा है काफी एहम है Government of India Ministry of Communication यानि Department of Ports से बेजा गया है जो GDS सेक्षन है दिल्ली में वहाँ से बेजा गया है और यह डायरेक्ली बेजा गया है श्री सुगंदी कुमार मिश्रा जी को जो जनरल सेक्रेटरी है आपको पता है भारत एक्स्टर डिपार्टमेंटल एंप्लोई यूनियन जिनका नाम भी बदलकर भारत ग्रामेंडाक सेवक यूनियन भी रग दिया गया है तो दोस्तों यह पत्र जो लिखा है असिस्टन डिरेक्टर जनरल ने लिखा है और इसमें सुगंदी जी से एक सवाल पूचा गया है और यहां पर यह भी बताया गया है कि मीटिंग कप करनी है तो यह एक मीटिंग पर है और इसके बाद हम आपका इस पत्र का सच भी यहां पर डिकोड करेंगे तो आप यहां पर देख सकते हैं यह जो सब्जेक्ट है प्रोवाइडिंग जोएंट मीटिंग ऑन दा इश्यू ऑफ एनमली इंप्लिमेंटेशन अफ कम्लेश चंद्र कमीटी रिपोर्ट तो दोस्तों यह है कि इसमें पत्र में जानना चाते हैं पत्र ब मुथर ही बात होगे चैसे की डिपार्टमेंट को पता ही नहीं कि गुरामिन डाक सेवर का पूदी घुस्ते में है तक हम यह यहां बीटिंग रख पाये तो दोस्तों यह सारी चीज़े है और यह बेजा गया है अब देख सकते हैं अब या हारे जो है Assistant Director General GDS के GDS के जो section होता है Departmental यहाँ पे तो यह जो पत्र है इस पत्र का कुछ मतलब नहीं बनता क्यों यह पत्र बेजा गया है जबकि आपको पता है GDS की किन चीज़ों के लिए बार-बार यहाँ पे नराजगी जाहिर कर रहे है सबसे पहला पॉइंट है दोस्तों यहाँ पे GDS को permanent होना है जो कि कोई भी union नहीं उठा रहा है इनकी बात क्योंकि दोस्तों यह सारी meeting रखकर कही ना कही उन चीज़ों को नजर अंदास करने के कोशिश की जा रही है दूसरा point है दोस्तों GDS कमिटी की जो भी सिफारिश है सभी को लागो किये जाए बिना कार्ट चाट के तो सुगंदी जी ने भी पत्र बेजा है पत्र का यह जो reply दे दिया है अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे वो भी जरूर देखे गया तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लेजिए अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए क्योंकि ग्रामिंडाक सेवकों की खबर है यहाई पर मिलती है